जीले में शाहपुरा पंचाय समीती शेत्री के धनुप ग्राम में सिर्थ प्रमुक शक्ती पीर धनुप मातेश्वरी मंदिर से तीन अग्याद चोरों ने निज मंदिर में प्रवेश कर करीब 35 से 40 किलो वशनी चांदी के आभुशन चुडा लिये इन आभुशनों में मुकुट छत्र और पाठ शामिन है सुचना पर फूलिया कला थाना पलिस सहित पलिस उपादिक्षक गुलापुरा एफ एसल टीम और डॉग स्काउट भी मौके पर पहुँचे पलस CCTV के मात्यम से चोरो की तलाश कर रही है प्रसेदार में किस थर में चोरी होने से आसपास के शेत्री के लोगों में आख रोश फ्याप्त है धनोप माता मंदिर टस्ट के अत्यक सत्यंजर सिंग राणावत ने कहा कि रात्री में दो बीस से दो चौतिस के मद्धी है तीन चोरों ने इस वारदात को अंजाम दिया मंदिर में पांच मूर्तियों के मुकुट छत्रपाट और दर्वाजों में कुल 56 किलो चांदी लगी हुई है जिसमें चोरों ने 35 से 40 किलो चांदी चुरा ली है गुलापुरा सीयो अजय सिंग ने कहा कि मौके पर FSL और डॉक स्काउट टीमों को बुलाया गया हमने चोरों को पकड़ने के लिए टीमों का गठन कर दिया है और CCTV के आधार पर जल्द ही चोरों को पकड़ लिया जाएगा यहां के प्रसिद धनोक माताजी मंदिर में चोरी की गठना हुई गठना की सुचना मिलते पर ततकाल फूलिया थाना की पुलिस पहुंच गई और जिला स्तर से सारी एक्सपर्ट टीमें जैसे MOB हैं डॉक स्कॉर्ड है और FSL टीमें यह भी ततकाल मोके पर पहुंच गई है और आसपास के पुलिस अधिकारी भी मोके पर हैं टीमें गठित कर दी गई हैं शिग्र ही वारदात का खुलासा करके और चोरों को पकड़ा जाएगा माल कितना गया था खामाल करीब 35 किलो चांदी बताई जा रही है इसके लावा और भी तैकिकात करवाई जा रही है कि विल्टता माल क्या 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 नुक्सान हुआ है उसके नीचे पाट पर लगी हुई चांदी का करीब दो तिया इससा एक तिया इससा वो ले जानी सके मुखी जो दरवाजा है नेजबंदिर का जो चांदी से मंडित है उसके अंदर वाला मंदिर की तरफ वाला जो दोनों साइट की दिवारे हैं उस पर जो चांदी के काम क चद्र लगे हुए थे वो नहीं मिले 56 किलो 300 कुल ग्राम की कुल ये पार्ट की चांदी का था जो बनाया हुआ था उस रेकोर्ड के मुताबिक अगर आप देखें तो करीब 40 किलो चांदी नहीं मिले बाकी लगी हुए है इस पर CCTV केवरे उनके फूटेज खंगा ले गए तो रात दो बज़ कर 20 मिनिट से दो बज़ कर 34 मिनिट था कुल 14 मिनिट के बीच में तीन अग्यात आदमी एक अंदर गया निद मंदिर में एक मंदिर के बाहर सामान लेता दार एक बिल्कुल चैनल गेट के बाहर खड़ा रहा है इस तरह से ये नदर आ रहे है